गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। उस प्राण स्वरूप तत्व को अनंत व्यापक बताया गया है। ये ईश्वरीय गुण है जो उस तत्व के अंदर समाया हुआ है। उसी तत्व से, उसी एक तत्व से संपूर्ण सृष्टि का संचालन हो रहा है, इसलिए वो व्यापक है। कण कण का हिसाब रखता है, कहीं पर भी उसके कार्य में कोई भी किसी तरह की त्रुटि नहीं है, इसलिए न्यायकारी है। जो उस तत्व को अपने जीव का, जीवन का आधार बनाता है, उसके पापों को काटता है, इसलिए पापनाशक है। सर्वव्यापी होने के कारण सबका उद्धार करता है। सर्वव्यापी होने के कारण सबका उद्धार करता है। अज्ञानता ही दुख है। ज्ञान के प्रकाश के रूप में जिसके अंदर आता है उसके दुखों को काटता है। वो परम तत्व है, वो अनंत है, वो सर्वव्यापी है, वो चैतन्य है, वो सर्वोपरि है। वो एक सत्ता है जो इस जगत के पीछे अदृश्य रूप से काम करती है। इसका नियमन और नियंत्रण दोनों करती है और उससे दृश्यमान जीवन, ये दृश्यमान जीवन उसी से आता है।
सदा सर्वदा जब तक वो चेतन तत्व काम कर रहा है आता रहेगा। इसी अनंत असीम और अनादि ज्ञान और शक्ति से जो भंडार के रूप में इस ब्रह्मांड के अंदर ब्रह्मांड भंडार समाई हुई है। जैसे जलचर जल में समाये होते हैं, नभचर नभ में समाये होते हैं, प्राण तत्व तो सभी को चाहिए, इसलिए प्राण तत्व में सब कुछ समाया हुआ है। साधारण मनुष्य असाधारण हो जाता है अपने स्वरूप का ज्ञाता होने के कारण। बार बार इस बिंदु पर जोर दिया जा रहा है, अपने स्वरूप का ज्ञाता होने के कारण। अज्ञानता यही है कि हमने पंच तत्वों को से बने इस शरीर को ही अपना आपा बना लिया। अनेक तरह की इच्छाओं ने इसको अपूर्ण कर दिया, अनेक तरह की इच्छाओं ने इसको अपूर्ण कर दिया। जो इच्छाओं को छोड़ता है वो पूर्ण बनता है, और इच्छाओं को छोड़ने के लिए एक शब्द नाम ले रहा हूं, उसको कहते हैं प्रार्थना, अर्थात भीख मांगना। भीख मांगने के लिए भी तो प्रार्थना की जा सकती है ना, और की जाती है नहीं। अपने उस परम तत्व के साथ जुड़ने के लिए प्रार्थना की जाए। बोलो, प्रार्थना में ताकत है या नहीं है? प्रार्थना निराधार खोखली होती है क्या? अगर हृदय का उद्गार निकल करके आए तो प्रार्थना में ताकत होती है।
अणु अणु का मूलाधार परमाणु है। अणु अणु का मूलाधार परमाणु है, यानी कि परम जुड़ गया उसके साथ, अणु के साथ परम जुड़ गया जो उसका मूलाधार है। ऐसे ही आत्मा का मूलाधार परमात्मा है, वो परम तत्व है। परम तत्व ही परमात्मा है। अगर गति है दुनिया में तो वो परमाणु के कारण है। कोई भेद नहीं है वहाँ पर, वहाँ पर कोई भेद नहीं है। वो अपने में एक शक्ति है। परमाणु अपने आप में एक शक्ति है। प्रार्थना के माध्यम से यह परम तत्व अगर हमारे अंदर से, हृदय से निकलने लग जाए तो जग का उद्धार हो जाए। दो बात कहना चाहूँगा। किसी भी जीव को जो उसकी प्रकृति के विरुद्ध है, किसी भी जीव को जो उसकी प्रकृति के विरुद्ध है, अगर सताया जाए तो उसके अंदर से कराह निकलती है या नहीं निकलती है? उस कराह को प्रेम, पेन वेव्स कहते हैं, दर्द की तरंगें, दर्द की तरंगें। जब किसी को किसी के दर्द का महसूस नहीं होता है तो वो दुख देता है और उसके जीवन का उद्देश्य दुख देना ही बन जाता है। वो पेन वेव्स उस परमाणु में जाकर के अपनी उन भाव संवेदनाओं को भर देती हैं। या कहिए ब्रह्मांड में वो घटना जो दुखदाई है, दर्ददाई है, कष्टदाई है, वो जाकर के ब्रह्मांड में समा जाती है। चेतना का चेतना के साथ संबंध है, कर्म का जीव के साथ संबंध है। जीव जैसे कर्मों को करता है वैसे ही परिणामों को उसको भोगना पड़ता है। अतिवृष्टि, अनावृष्टि, ओलावृष्टि, भूकंप, आंधियाँ, तूफान, या कहिए कष्ट कलेश, ये कहीं ऊपर से नहीं बरसते हैं, ये हमारी वर्तमान की स्थिति को दर्शाते हैं। अज्ञानता इसी को कहते हैं कि देख करके भी जीव रोना तो रोना रहता रहता है, परंतु अपनी यथार्थ स्थिति को नहीं समझ पाता। जो अपनी वास्तविक स्थिति है उसको समझ नहीं पाता, और ना समझ पाने के कारण ना समझी करता रहता है। आकार प्रकार में सब भिन्न होने के कारण प्रत्येक पदार्थ और प्रत्येक प्राणी उसी तत्व का अंश होने के कारण उसी से गतिशील है। जिस प्रकार समुद्र से उठाया हुआ एक जलबिंदु समुद्र के सारे गुणों को अपने अंदर समेटे हुए होता है, अपने अंदर समेटे हुए होता है, वो सारे के सारे गुण जो उस समुद्र के जल में थे उस बूंद के अंदर आ जाते हैं। आत्म तत्व ही परमात्म तत्व है, या कहिए आत्मा परमात्म तत्व से उठाई हुई एक बूंद है।
वो उसका संक्षिप्त एक स्वरूप है। समुद्र की सारी विशेषताओं को अपने में समेटे हुए है। ये उसका व्यक्तिगत जीवन है। हर एक का व्यक्तिगत जीवन है, हर एक का अपना संसार है। जिस तरह से व्यष्टि में समष्टि और समष्टि में व्यष्टि समाई है, जीवन सीमित भी है और जीवन असीमित भी है। जो स्वार्थों के दायरे में आ जाता है उसका जीवन सीमित हो जाता है। जो अपनी इच्छाओं को गौण कर देता है और परीक्षा को महत्व देता है, या कहिए जिससे वो पेन वेव्स, जो दर्द भरी, कराह भरी, जो आह भरी हुई, जो दर्द की वो वेव्स हैं, जिसको वो महसूस होने लग जाती है, और महसूस जो होता है उस चेतन तत्व के कारण ही होता है। कौन कितना चैतन्य है ये उसकी प्रकृति पर निर्भर करता है। जो जितना चैतन्य है वो उतना ही सेंसिटिव है, संवेदनाओं से भरा हुआ है। जो संवेदनाओं से भरा है वो किसी को दुख नहीं दे सकता, वो किसी को दुख नहीं दे सकता। परंतु जो संवेदन विहीन है उसको दुख का कोई एहसास नहीं होता। एक डॉक्टर सबका इलाज कर सकता है, परंतु अपने बेटे का, अपनी बेटी का, अपने परिवार का इलाज चीरा फाड़ी वाला नहीं कर सकता। उसमें संवेदना है। जब वो काटता है किसी अंग को तो उस दर्द के कारण उसे अपने आपे में महसूस होता है। इसलिए वो उस कार्य को नहीं कर पाता। जीवात्मा वही परमात्मा, जो परमात्मा वही जीवात्मा। इस सत्य को जान लेना ही आत्मज्ञान है। जोर दे करके कह रहा हूं, आप सभी परमात्मा के अंश हैं।
अच्छा, जिस तरह से बूंद का अपना सीमित दायरा होता है, भावनात्मक रूप से अगर हम सब एक हो जाएं तो हमारा स्वरूप मिट जाएगा, हमारा स्वरूप मिट जाएगा अगर भावनात्मक रूप से हम सब एक हो जाएं। अकेला होना ही दुर्गति का कारण है। गलत व्यक्ति मिलकर के एक हो जाते हैं, गलत व्यक्ति, गंदे व्यक्ति मिलकर के एक हो जाते हैं, गलत काम के लिए तत्पर हो जाते हैं, पर अच्छे व्यक्ति अच्छे कार्यों के लिए एक नहीं हो पाते। बस यही गड़बड़ है। जीवात्मा के जो सत्य को जान लेता है, आत्मज्ञान उसी को कहा जाता है। जिन जिन महापुरुषों ने आत्म प्रकाश की प्राप्ति की, उन्होंने अनुभव किया और प्रकट भी किया, अनुभव भी किया और उस अनुभव को प्रकट भी किया। इस सत्य को जो उन्होंने एहसास किया, उस तत्व का एक दिव्य प्रवाह, जिस बात को कहने जा रहा हूं जरा गौर से सुनना। अगर हम सबके बीच में उसका आदान प्रदान होने लग जाए तो उसको मैंने कहा दिव्य प्रवाह। अगर हमारे जीवन में होने लग जाए तो वो परम परमात्मा तत्व हमारे जीवन में परमात्मा के रूप में प्रकट हो जाए, परमात्मा के रूप में प्रकट हो जाए और उसका दिव्य प्रवाह हमारी अंतर चेतना, विचार, भाव सब में क्रियाशील होने लग जाए। गुप्ता जी बिल्कुल ठीक बात है। अहम माने अकेला, अहम माने अकेला, अकेला माने मेरा कोई नहीं और मैं किसी का नहीं, इसी को तनाव कहते हैं। जब कोई किसी की पीड़ा को नहीं समझता तो सामने वाला कहता है कि मैं तो इसका इतना करता हूं, परंतु ये मेरे बारे में बिल्कुल मेरा ख्याल नहीं रखता। इसको अंतर पीड़ा बोलते हैं।
इसी को अंतर पीड़ा बोलते हैं। इस अज्ञानता के चक्कर में व्यक्ति अपने आप को सत्य बताता रहता है, मैं ही ठीक हूं, सामने वाले पर दोषारोपण करता रहता है, नहीं समझता, नहीं समझता। आज जीव की दुर्गति का कारण और कोई नहीं है, वो दिव्य प्रवाह अगर हमारे जीवन में परमात्म तत्व के रूप में प्रकट हो जाए तो हमारे बीच में एकता, एक भाव पैदा हो जाए। आप में और परमात्मा में कोई भेद नहीं है। गुण गुण से के साथ मिलता है, गुण गुण के साथ मिलता है, अहम भाव के कारण ही मिलन नहीं हो पाता है। हम और हमारा ईश्वर एक सत्य के दो भाग हैं, एक ही सत्य के दो भाग हैं, दोनों अगर मिट जाएं, जैसे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, अगर दोनों पहलू मिट जाएं तो उस तत्व का ही, उस पदार्थ का ही, उस सिक्के का ही विलय हो जाएगा। यदि ज्ञान अथवा अनुभव, आत्म अनुभूति, आत्म प्रतीति या आत्मज्ञान के अर्थ में मानी जाए और उसी रूप में उसको जीवन व्यवहार में लाया जाए तो जीवन कुछ का कुछ बन जाए, जीवन कुछ का कुछ बन जाए। मैंने रात को न्यू अशोक नगर, गंगा विहार और नेहरू विहार को आत्म पीड़ा लिखी थी, जिससे मैं अंदर से पीड़ित हूं। मुझे नहीं पता आप में से किसने व्हाट्सएप पर पढ़ा है, नहीं पढ़ा है। ये जो उद्गार आज आपको दिए गए हैं, ये उसी पीड़ा का भाग है।
मां गायत्री और परम पूज्य गुरुदेव से बढ़कर के कोई ऐसा विश्वव्यापी तत्व नहीं है जो आज की समस्याओं से हमें बाहर निकाल सके। अपनी लौकिक, पारिवारिक, सामाजिक, राजनैतिक या भौगोलिक उन समस्याओं में हम उलझे हुए पड़े हुए हैं। जीवन किसी को नहीं दिख रहा। जिस तरह से एक मां बाप अपने बच्चों को अंदर से कराह करके कहते हैं कि मुझे कल का भविष्य उज्जवल नहीं दिख रहा है, कल का भविष्य उज्जवल नहीं दिख रहा है। अगर आप सोए रहे, मैं किसके बल पर काम कर रहा हूं? व्यक्तिगत रूप से कह रहा हूं, अगर मेरी व्यक्तिगत कोई शक्ति है तो मेरे बहन भाई, माता पिता, मेरे सब कुछ तुम ही हो। तुम्हारे बल पर ही मैं अपनी गति को कर रहा हूं। समाज में अगर आज मैं जाना जाता हूं तो तुम लोगों के कारण ही जाना जाता हूं। अगर तुम सोए रहोगे, गति नहीं करोगे तो परिवार उजड़ जाएगा। रात गुप्ता जी और मैं बात भी इस बारे में चर्चा कर रहे थे। पिछले अगर इतिहास को लाइव के को उठा करके देखा जाए तो 200 व्यक्ति आया करते थे, आज 1000 व्यक्ति आते हैं, परंतु सामने अभी इस समय 46-47 दिख रहे थे। सब सुकड़ता जा रहा है, सब भगवान बन चुके हैं, उस पद को प्राप्त हो चुके हैं, अब जरूरत नहीं समझते। ये मेरी पीड़ा है, ये मेरी अंदर की पीड़ा है। जितनी मैं भागदौड़ करता चला जा रहा हूं, उतना ही मेरा परिवार लापरवाह होता चला जा रहा है।
मैं मजबूर हूँ अपनी भावना से, मेरी अंतरात्मा स्वीकार नहीं करती, नहीं तो इतना बड़ा Gayatri pariwar है वो भी चल रहा है, वो भी चल रहा है। जब बड़े बड़े प्रोग्राम होते हैं तो सब अपने नए कपड़े पहन करके, मुंह तान करके और डंडा लेकर के आ जाते हैं। आज दिक्कत यही है, सेवा भावियों की कमी है, सेवा भावियों की कमी है। उंगली उठाना, इशारा करना वो तो बहुत है, पर कमी है करने वालों की। और फिर से बोलता हूं, परम पूज्य, परम पूजनीय माता जी ने एक जगह लिखा था कि मेरे लाखों करोड़ों बेटे हैं, पर उनमें एक बेटा मेरा है लीलापत, उनमें एक बेटा मेरा लीलापत है। जिन बेटों में मैं सबसे बड़ा उसी को मानती हूं, क्योंकि रात दिन वो हमारी सेवा में लगा रहता है। मैं भी आपसे कह रहा हूं, आपका भी अपना परिवार है, आप अपनी आँखों से, खुली आँखों से देखते हैं कौन क्या करता है, सबको पता है, परंतु बगैर दिखाए, जो अहम भाव को बगैर लगाए परिवार की सेवा में लगा रहता है, वो वरिष्ठ कहा जाता है, चाहे उम्र में छोटा हो, पद में छोटा हो। जो गुरु की सेवा में तत्पर रहेगा, गुरु का कहना मानेगा, गुरु की दृष्टि में उसका स्तर ऊँचा होगा। जब तप सब अपनी जगह है, उनके अपने महत्व हैं। और कह रहा हूँ, गुरु से भी बड़ी होती है गुरु की कृपा, गुरु से भी बड़ी होती है गुरु की कृपा। अगर उस कृपा को प्राप्त कर लेना चाहते हैं तो वो तत्व उसी के अंदर विराजमान है जिसको आत्म तत्व कहा है। फिर प्रार्थना खुद नहीं करता है, उसकी सेवा गुरु उसके ऊपर उपकार करता है, गुरु उसके ऊपर उपकार करता है। हारी, बीमारी, दुख, कष्ट, कलेश, रोग, शोक, जितने भी भूकंप पीड़ित, जितना जो कुछ भी संसार में है, ये सब असंतुलन के कारण है। और जो मैंने कहा पेन वेव्स, वो इसको तरंगित कर रही हैं, वो इस संसार को तरंगित कर रही हैं। समय ज्यादा ले चुका हूं, इसलिए सबको साढ़े आठ बजे वहां पहुंचना है। अगर आप में कोई रहम है मेरे ऊपर तो मेरी बात को अनसुनी मत करना, वरना खुद ही पछताओगे। मैं तो अपनी आदत को नहीं छोड़ूंगा, पर बच आप भी नहीं पाएंगे। इसलिए जो कहा जा रहा है उसको अमल में लाया जाए। ध्यान को आज रोक देते हैं, आप अपने स्तर से कर लेना, यज्ञ कर लीजिए। आठ बजे तक मैं आपको छोड़ दूंगा, साढ़े आठ बजे वहां पहुंचना है। यज्ञ की तरफ चलें। पवित्रीकरणम। ओम मैं पवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थांगतो अपि वः यः समरेत पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचि। ओम पुनात पुंडरीकाक्षः पुनात पुंडरीकाक्षः पुनातुः। आचमनम। सीधे हाथ पर जल लेकर स्वाहा पर पिएंगे। ओम अमृतो प्रस्तणमसि स्वाहा, फिर जल लेंगे। ओम अमृता पिधानमसि स्वाहा, फिर जल लेंगे। ओम सत्यम यश श्रीमय श्री श्रीयताम स्वाहा, हाथ साफ करेंगे। बाएं हाथ पर जल, सीधे हाथ की पांच उंगलियां गीली करके चोटी को छुएंगे। ओम चिद्दरूपिणी महामाई दिव्य तेज समन्विते तिस देवी शिखा मध्य तेजो वृद्धिम कुरुष्यमेव। मेरे साथ दोहराइए, अच्छाई की तरफ ही चलेंगे। ओम वांगमयी आशय अस्तु मुख को, ओम नशोर में प्राणोस्तु नासिका के दोनों छिद्रों को, ओम अक्षणोर में चक्षुरस्तु दोनों नेत्रों को, ओम कर्णयोर में श्रोत्रमस्तु दोनों कानों को, ओम बाहोर में बलमस्तु दोनों भुजाओं को, ओम उर्वोर में ओजोअस्तु दोनों जंघाओं को, संपूर्ण शरीर पर। ओम अरिष्टानि मंगानि तनुस्तन्वा में सहसंतु पृथ्वी पूजनम। एक आचमनी जल धरती माता पर चढ़ा करके चरण स्पर्श करेंगे। ओम पृथ्वी त्वया धृता लोका देवी त्वं विष्णुना धृता त्वं च धार्य माम देवी पवित्रम कुरु चास्मनम। एक दूसरे को तिलक लगाएं।
ओम चंदनस्य महत्वपूर्णम पवित्रम पापनाशनम आपदाम हरते नित्यम लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदाम। जिन्होंने कलावा नहीं बांध रखा हो आपस में बांध लें, जिन्होंने बांध रखा हो मुट्ठी बांध करके कलावे को पकड़कर संकल्प दोहराएंगे। ओम व्रतेन दीक्षा मापनोति दीक्षा यापनोति दक्षिणाम दक्षिणाम श्रद्धया मापनोति श्रद्धया सत्यमाप्यते। पात्रता को तिलक करने के लिए पात्र को तिलक करेंगे, कलश को तिलक करेंगे। ओम तत्त्वायामि ब्रह्मणा वन्दमानस्तदासास्ते यजमानो हविर्भिः अहेडमानो वरुणेह बौद्ध्यर्षः गुंशमान आयुः प्रमोसीः। ॐ मनोर्ज्योतिर्जुषतामाजस्य बृहस्पतिर्यज्ञमिमं तनोत्वरिष्टं यज्ञग्वंशमिमं ददातु विश्वे देवास इह मादयन्ताम्। ॐ प्रतिष्ठः ॐ वरुणाय नमः। आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। दीपक का पूजन करेंगे। ओम अग्निर्ज्योति ज्योतिरग्नि स्वाहा, सूर्य ज्योति ज्योति सूर्य स्वाहा, अग्निर्वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा, ज्योतिर्वर्चो अग्निर्वर्च स्वाहा, ज्योति ही सूर्य सूर्य ज्योति ही स्वाहा। गुरुदेव माता जी को तिलक करेंगे। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरुरेव साक्षात परम तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखंड मंडलाकारं व्याप्तम येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। मातृवत्र लालयित्री च पितृवत्र मार्गदर्शिका नमस्तु गुरु सत्ताई श्रद्धा प्रज्ञायुताश्चया। ओम श्री गुरुवे नमः। आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। माँ गायत्री को तिलक करेंगे। आयातु वरदे देवी त्र्यक्षरे ब्रह्मवादिनी गायत्री छंदसा माता ब्रह्मयोने नमस्तुते। ओम श्री गायत्री नमः। आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। पूजन करेंगे। एक साबुत पुष्प लेंगे, समर्पण के भाव के साथ उसको समर्पित करेंगे। ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। आवाहयामि स्थापयामि आसनम समर्पयामि। बूंद बूंद करके चार बूंद जल डालेंगे और सहायक परिजन कलाव के दो टुकड़े तोड़ लेंगे। पाद्यम समर्पयामि, अर्घम समर्पयामि, आचमनम समर्पयामि, स्नानम समर्पयामि। कलावा लेंगे, वस्त्रम समर्पयामि। दूसरा यज्ञोपवीतम समर्पयामि। तिलक करिए, गंधम विलेपयामि। चावल दीजिए, अक्षतानि समर्पयामि, पुष्पाणि समर्पयामि, धूपम माग्रेयापयामि, दीपम दर्शयामि। कोई मीठी चीज नैवेद्यम निवेदयामि।
फूल पत्ती या सुपारी तांबूल पुंगी फलानी समर्पयामि। सिक्का या चावल दक्षिणाम समर्पयामि। सर्वाभावे अक्षतानि समर्पयामि। ततो नमस्कारं करोमि। नमोस्तनंताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षिशिरोर्भावे सहस्रनामने पुरुषाय सारस्वते सहस्रकोटि युग धारणे नमः। सहस्रकोटि युग धारणे नमः। बाएं हाथ पर अक्षत लेकर के रक्षा विधान करेंगे। ओम पूर्वे रक्षतु वाराह आग्नेयाम गरुध्वज दक्षिणे पद्मनाभमस्तु नैऋत्रियां मधुसूदन पश्चिमे चैव गोविंदो वायव्यां तु जनार्दन उत्तरे श्रीपति रक्षेद ईशान्यम ही महेश्वर। ऊपर ऊर्ध्वम रक्षतु धाता वो नीचे हयोधो अनंतस्य रक्षतु अनुक्तमपि यत स्थानम रक्षत विश्वमर्धिक अपसर्वन्तु ये भूता ये भूता भूमि सन्निस्थिता भूता विघ्न कर्तारस्ते गच्छन्तु शिवाज्ञया अपक्रामन्तु भूतानि पिशाचा सर्वतो दिशम सर्वे साम विरोधेन यज्ञ कर्म समारभे। यज्ञ कर्म समारभे। अग्नि स्थापनम। अग्नि स्थापना करिए। ओम भूर्भुवः स्वः द्योरिव भूम्नाः पृथिवीवरिम्नाः तस्यास्ते पृथिवी देव यज्ञे पृष्ठे अग्निं मनाद मन्नाधाया दधे अग्निं दूतं पुरो दधे हव्यवाहमुपब्रुवे देवामासादयादिह। ओम अग्नये नमः। अग्निम आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। चार समिधाएं दान करनी है। ओम अयंत इदमात्मा जातवेदसे स्तेनेध्यवर्धस्व चेद्यवर्ध चास्मान् प्रजा पशुर्वे बमवचसे अन्नादेन समिद्धयै स्वाहा। इदम अग्नि जातवेद से इदम नमम। दूसरी ओम समिधाग्निम दुवशत धृतै बौध्यता तिथिम अस्मिन् हव्य जुहोतनै स्वाहा। इदम अग्नि इदम नमम। तीसरी ओम सुसमिधाय सोचिसे घृतम तीव्रम जुहोतन अग्नि जातवेदसै स्वाहा। इदम अग्नि जातवेद से इदम नमम। चौथी ओम तम त्वा समित भृंगरो घृतेन वर्धयामसि बृहच्छोछाय विस्तयै स्वाहा। इदम आग्नेय अंगिरसे इदम नमः। जल प्रसेचनम।
कुंड के बाहर जल छोड़ेंगे। ओम अदिते अनुमन्यस्व इति पूर्वे, ओम अनुमते अनुमन्यस्व इति पश्चिमे, ओम सरस्वताय अनुमन्यस्व इति उत्तरे, दक्षिण से चारों तरफ। ओम देव सविता परसुव परसुव यज्ञपतिम भगाय दिव्यो गंधर्व केतपु केतम न पुनातु वाचस्पति वाचम न सदतु। घी की आहुति, थोड़ा सा घी डाल दीजिए। पहले देव शक्तियों को, ऋषि सत्ताओं को बुलाएंगे, उसके बाद आज्ञाहुति होम। सबसे पहले गौतम ऋषि, हाथ पर पुष्प चावल ले लें और ऋषियों को ध्यान करते हुए उन्हें बुलाएं। ओम, सबसे पहले गौतम ऋषि, ओम गौतम सर्वभूतानाम ऋषिणाम च सदा प्रियम श्रोतानाम कर्माणाम चैव संप्रदाय प्रवर्तक ओम गौतमाय नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि। भारद्वाज ऋषि का आवाहन। ओम भारद्वाज नमस्ते अस्तु सदा अध्ययन तत्पर आवाहयामि यज्ञे अस्मिन् पूज्यं प्रतिगृह्यताम। ओम भारद्वाजाय नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। विश्वामित्र ऋषि का आवाहन। ओम विश्वामित्र नमस्तुभ्यं जलदा अग्नि संप्रभम अध्यक्षीकृत गायत्री तपोरूपेण संस्थिता। ओम विश्वामित्राय नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि। कश्यप ऋषि का आवाहन। ओम कश्यप सर्वलोकाढ्य सर्वभूतदयाकार असि त्वां प्रथयामि स पूज्यं प्रतिगृह्यताम। ओम कश्यपाय नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। जमदग्नि ऋषि का आवाहन। ओम जमदग्नि महातेजा तपसा जलती हतम आवाहयामि यज्ञे अस्मिन् पूज्यं प्रतिगृह्यताम। ओम जमदग्नै नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि। वशिष्ठ ऋषि का आवाहन। ओम नमस्तुभ्यं वशिष्ठाय कर्म कृते महामुने धर्म रूपाय महते लोकानाम हितकारणे ओम वशिष्ठाय नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि। अत्रि ऋषि का आवाहन। ओम अत्रै नमस्तुभ्यं सर्वसौख्य प्रदायिनी एहि मंडल तपोरूपाय सत्याय ब्रह्मणे मित्तेजसे ओम अत्रै नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। मां अरुंधति का आवाहन। ओम अरुंधत्यै नमस्तुभ्यं सर्वसौख्य प्रदायिनी एहि मंडल मध्ये त्वं नमः पूज्याम ग्रहण में। ओम अरुंधत्यै नमः आवाहयामि स्थापयामि ध्यायामि ततो नमस्कारं करोमि। आज्याहुति होम, घी की सात आहुति देंगे। <clears throat> ओम प्रजापतये स्वाहा इदम प्रजापतये इदम नमः। <clears throat> ओम इंद्राय स्वाहा इदम इंद्राय इदम नमः। ओम अग्नये स्वाहा इदम अग्नये इदम नमः। ओम सोमाय स्वाहा इदम सोमाय इदम नमः। ओम भूः स्वाहा इदम अग्नये इदम नमः। ओम भुवः स्वाहा इदम वायवे इदम नमः। ओम स्वः स्वाहा इदम सूर्याय इदम नमः। गायत्री मंत्र आहुति। गायत्री मंत्र के साथ आहुतियां देंगे। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। ॐ भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्री इदं नमः। विशेष आहुतियां।
आलोक और शिल्पी तिवारी के पुत्र कालकाजी क्षेत्र से, दिल्ली से, उनके बेटे का आज जन्मदिन है। भोड़पुर से राकेश की तबीयत काफी ही समय से खराब चल रही है, उसके अच्छे स्वास्थ्य के लिए। बहपुरा से संजय दुबे के परिवार के लिए, घर में सुख शांति के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आगे की ये आहुतियां। तुम्हारी मां का भी स्वास्थ्य ठीक नहीं है, उनके भी अच्छे स्वास्थ्य के लिए। गंगा विहार से संजीव के परिवार के लिए, उनके यहाँ शादी भी है, उसके लिए ये आगे की आहुति। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा। इदम महामृत्युंजय इदम न माम। नेहरू विहार से श्वेता का ऑपरेशन हुआ है, उसके अच्छे स्वास्थ्य के लिए। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा। इदम महामृत्युंजय इदम नमम। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा। इदम महामृत्युंजय इदम नमम। ओम पंचवक्राय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्न रुद्र प्रचोदयात् स्वाहा। इदम रुद्रा इदम नमम। ओम पंचवक्राय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्न रुद्र प्रचोदयात् स्वाहा। इदम रुद्रा इदम नमम। ओम पंचवक्राय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् स्वाहा। इदम रुद्रा इदम नमम। ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्न सूर्य प्रचोदयात् स्वाहा। इदम सूर्या इदम नमम। ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्न सूर्य प्रचोदयात् स्वाहा। इदम सूर्या इदम नमम। ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्न सूर्य प्रचोदयात् स्वाहा। इदम सूर्याय इदम नमः। ओम प्रखर प्रज्ञाय विद्महे महाकालाय धीमहि तन्न श्रीराम प्रचोदयात् स्वाहा। इदम महाकालाय इदम नमः। ओम सजल श्रद्धाय विद्महे महाशक्तये धीमहि तन्नो माता भगवती प्रचोदयात् स्वाहा। इदम महाकालाय इदम नमः। काफी वर्षों से कहा जा रहा है और अब वो समय आ चुका है जब प्रकृति अपने संतुलन को बनाने जा रही है।
परिवार सुरक्षित रहे, परिवार का हर सदस्य सुरक्षित रहे, उसके लिए ये विशेष आहुतियां कृमिनाश के लिए। ओम उददाना दिव्य क्रमी हंतु विमोचन हंतु रसम भी ते अंत क्रमियो गवि स्वाहा। इदम आदित्य गणेभ्य इदम न मम। रोग नाश के लिए आहुति। ओम शीर्षम शक्तिम शीर्षमयम कर्णम शूलम विलोहितम सर्वशरीमम समनम ते रोगम बहिर्निमंत्रयामहि स्वाहा। इदम सूर्याय इदम न मम। सुरक्षा कवच के लिए आहुति। ओम अग्नि वैश्वानर वैश्वरमा देव्यै पाहि स्वाहा स्वाहा। इदम वैश्वानराय इदम न मम। सृष्टिकृत होम है। अच्छा हाँ, बुराड़ी से अंकुर की दोनों बेटियां लक्षिता और नम्रता दोनों का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, उनके अच्छे स्वास्थ्य की भी कामना करेंगे। सृष्टिकृत होम घी स्थान के साथ। ओम यदस्य कर्मणोत्यरिचम यादवा न्यून्यमिहा करम अग्निस्त सृष्टिकृत सुहूतम करोतु में। अग्नि सृष्टिकृत सुहतुते सर्वप्रायश्चिता हुतीनाम कामानाम समृद्धयित्रे सर्वान्न कामान समृद्धयै स्वाहा। इदम अग्नि सृष्टिकृत इदम नमम। पूर्णाहुति सब पूर्णता को जाए। ओम पूर्णमिद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम पूर्णादर्वी परापत सुपूर्णा पुनरापत वसुदेव विकणावह ईश मुर्जयुगं सत्कृतौ स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णग्वं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णग्वं स्वाहा। एक चम्मच धार बांध करके घी की वसुधारा के लिए छोड़ेंगे। ओम वसोः पवित्रमसि सतधारम वसो पवित्रमसि सहस्रधारम देवस्ता सविता पुनातु वसो पवित्रेण सतधारेण सुपवा काम दुक्षयै स्वाहा। आरती करेंगे। ओम यम ब्रह्म वेदांत विदो वदन्ति परमं प्रधानं पुरुषं तथान्ये विश्वोदग्धे ईश्वरं वा तस्मै नमो विघ्न विनाशनाय। ॐ यं ब्रह्म वरुणेन्द्रुद्रमरुत स्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवै वेदैः साङ्गपदक्रमणोपनीर सदैगारयन्ति यं श्यामगा ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यशान्तं न विदुसुरासुरगुणा देवाय तस्मै नमः, देवाय तस्मै नमः। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या ददनं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षाय मंगलाय तनो हरि। सब आरती लें, पुष्प चावल लें और एक परिजन कलश लेकर शांति पाठ करें। ओम ध्यौ शांतिरंतरिक्षगं शांतिः पृथिवी शांतिरापः शांतिरोषधयः शांतिः वनस्पतयः शांतिर्विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांतिः सर्वगं शांतिः शांतिरेव शांति श्यामा शांतिरेधि। ओम शांति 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 सर्वारिष्टा सुशांतिर्भवतु। सूर्य अर्घ दान कर दें। ओम सूर्य देव सहस्रांशो तेजो राशे जगतपते अनुकंप्य मां भक्तिगणार्घम दिवाकरम सूर्याय नमः, आदित्याय नमः, भास्कराय नमः। बड़ी तमन्ना थी कि हर वक्त हर सप्ताह रविवार को इक्यावन कुंडीय यज्ञ किया करेंगे। इस समय चवालीस फोन मुझे दिख रहे हैं। मैंने कहा है आप देख सकते हैं एक हजार फोन इसको सुनते हैं, चाहे वो दिखावा करते हों, पर एक हजार फोन इसके साथ जुड़ते हैं। तो अगर वो सब यज्ञ करते हैं तो उतने कुंडी यज्ञ तो होता है, पर प्रभाव बिखरे हुए का नहीं होता है। जो चवालीस इस समय है, चवालीस कुंडीय यज्ञ हो गया। इसके परिणाम आएंगे, कोई कर्म ऐसा नहीं है जिसके फल ना हो। अर्घ हो सके तो मेरी बात को अनसुना मत करना, इक्यावन से ज्यादा बढ़ाने का प्रयास रखना। कितना अच्छा होता, दो सौ फोन जुड़े थे, इतने कुंडीय यज्ञ होता। चलिए, देव दक्षिणा के रूप में जो कमियां हैं उनका दान और अच्छाई की तरफ बढ़ने का संकल्प।
ओम यज्ञेन यज्ञमय जंत देवा तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्ते हनाकम महिमान सचत्र यत्र पूर्वे साध्या सन्ति देवा। मंत्र पुष्पांजलिम समर्पयामि, देव दक्षिणाम समर्पयामि। विसर्जन कर देंगे, कुंड में चावल छोड़ देंगे। ओम यान्तु देवगणा सर्वे पूजा मादाय माम कीम इष्ट काम समिध्यर्थम पुनरागमनाय च, पुनरागमनाय च। आठ बजने में पांच मिनट है, साढ़े आठ बजे तक आपको पहुंचना है। मैं भी निकलने वाला हूं, इसलिए अब आप अपना निर्धारण कर लें। देखते हैं कितने आते हैं। आज की बात संपन्न।